अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा Aap Ki Adalat Rajat Sharma के साथ।
नमस्कार, Aap Ki Adalat में आपका स्वागत है। पूरे देश में धीरे धीरे चुनाव का माहौल बन रहा है, राजनीति में गर्मी आ रही है, पार्टियों में नए समीकरण बन रहे हैं, कुछ टूट रहे हैं। ऐसे मौके पर Aap Ki Adalat में आज पेश करेंगे एक ऐसे नेता को जो राजनीति के समीकरण बनाने और बिगाड़ने दोनों में माहिर है। प्लीज welcome Janata Dal United के अध्यक्ष Sharad Yadav. इससे पहले कि Aap Ki Adalat में आज का मुकदमा शुरू करें, आज के जज दिवाकर की इजाजत चाहेंगे आज की कार्रवाई शुरू करने के लिए।
कार्रवाई शुरू की जाए।
तो मुकदमा शुरू होता है। Aap Ki Adalat में पहला इल्जाम Sharad Yadav पर।
Aap Ki Adalat में जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष Sharad Yadav पर आरोप है कि इन्होंने बीजेपी के साथ विश्वासघात किया।
17 साल से गठबंधन चल रहा था, सरकार थी, थोड़ी तकरार भी थी। अचानक ऐसा क्या हुआ कि दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा, बीजेपी हमें तेरा एतबार ना रहा?
<clears throat> ठीक बात आपने कही। हमारा 17 बरस का रिश्ता है और हम चाहते थे ये चले। कोशिश भी हमने की, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कोशिश की, लेकिन राजनीतिक रास्ते अलग हुए हैं, रिश्ता नहीं बिगड़ा है। तो मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि परिस्थिति ऐसी बन गई कि हम साथ साथ चलना मुश्किल हो गया।
परिस्थिति बन गई या आपने और नीतीश कुमार ने ऐसी परिस्थिति बना दी कि साथ चल ना पाए?
ना ना ना, जो बड़ी पार्टी अलायंस में होती है उसे ज़्यादा गठबंधन चलाने का जिम्मेदारी होती है। हम कन्वीनर थे, हमारी जिम्मेदारी भी थी, लेकिन हमने पिछले 2 साल से मामले बिगड़े हुए हैं। यानी जब नेशनल एग्जीक्यूटिव उनकी हुई थी तब से बात बिगड़ी हुई थी, लेकिन हम प्रयास करते रहे।
गोवा में जब भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक चल रही थी, उस समय आपने कहा था एनडीए है, ये टूटेगा नहीं, ये रहेगा, और 4 दिन बाद तोड़ दिया।
उस समय मीडिया में आ रहा था कि वो गुजरात के जो मुख्यमंत्री उनको वो संघर्ष समिति का अध्यक्ष बनाएंगे, नहीं ये कंपेन कमेटी का।
कैंपेन कमेटी का।
जब आ रहा था तो मैं कहीं बाहर था, तो लोगों ने पूछा ये अब क्या होगा? अरे उनका उनकी पार्टी के भीतर वो किसको क्या बना रहा है, इस पे हमारा क्या वास्ता है। लेकिन बनने के बाद जो रजत जी सर भाषण हुए, उनसे ध्वनि निकलती है कि जो नेशनल एजेंडा है, जिसमें कभी इस तरह नहीं बात हुई, ख्याल रखा जाता है, उसमें ऐसे भाषण हुए कि लगता है कि देश में इनके सिवा कोई नेता नहीं है। अब हमारी जो है वो वहाँ परसेप्शन उनके बारे में ऐसा बना है कि हर इलाके का जो सामाजिक समीकरण है वो अलग अलग है। अब जैसे महाराष्ट्र है,
लेकिन आप खुद ही कहने कि अपनी पार्टी में किसको कैंपेन कमेटी का चेयरमैन बनाए, इससे आपका क्या मतलब?
हाँ नहीं ठीक बात है, लेकिन वो नहीं, हमने सुना, देश भर ने सुना, उनके जो भाषण में नाम नहीं ले रहा हूँ,
लेकिन आप इसी पर बात तोड़ दी। क्या भाषण था जरा बता दीजिए, जनता को पता चल जाए।
नहीं मैं नहीं चाहता कि जब यारी दोस्ती थी तो रास्ता उनका अलग हो गया, हमारा अलग हो गया। मैं नहीं चाहता कि झगड़े के बाद ये होता है
जब तक दोस्ती थी तब तक हम भी नहीं पूछते थे, लेकिन अब तो रास्ते अलग हैं, अब तो बता दीजिए।
ना। मैं सोचता हूँ कि आज की या देश की जो है वो विकट देश है ये, इसलिए जो पीछे की बातें उनकी तथा कथा हम कहें, हरी कथा, तो वो ठीक नहीं है।
अच्छा, आप नहीं पीछे की बात करते, मैं आपको पीछे की बात बता देता हूं दो चार। भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि उन्होंने कई बार खून के घूंट पिए। जब 2009 में नीतीश कुमार ने नरेंद्र मोदी को बिहार में प्रचार करने से रोक दिया। 12 जून 2010 को पटना में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग हुई, सबको डिनर के लिए बुलाया था, वो आखिरी मिनट पर कैंसिल कर दिया। 20 जून 2010 को कोसी में बाढ़ आई, गुजरात ने 5 करोड़ रुपए दिए, वो वापस कर दिए। तो उनका कहना है कि जब हम थोड़े खून के घूंट पी सकते थे तो एक कड़वी दवाई ये भी पी सकते थे।
अरे वाह, ये बात है उसमें जो वो कह रहे हैं कि खून का घूंट पिया होगा, जरूर पिया होगा उनने, लेकिन परसेप्शन ऐसा बना हुआ कि जो गुजरात के मुख्यमंत्री उनके चलते वोट भाग जाएगा।
लालू यादव जैसे लोग कह रहे हैं कि ये जब आडवाणी जी को किनारे किया, उससे Sharad Yadav और नीतीश कुमार परेशान हो गए, क्योंकि आडवाणी जी के दो तोते हैं, एक Sharad Yadav एक नीतीश कुमार।
<laughs> देखो है ना, आपको पता हो कि लालू जी के जवाब देना, उनकी बात का जवाब देना बेकार है। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ।
मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, जब उनको यानी उनका पत्र निकला और इस्तीफा उनका हुआ, इसके बाद वापस लिया उन्होंने, वो उनका आंतरिक मामला है। लेकिन हमको ज़रूर लगा कि एक आदमी की जो कद बनता है वो बहुत तपस्या के बाद बनता है। अब जैसे हमारे यहाँ जार साहब है, तो जार साहब को वो जाकर चुनाव लड़ा दिया था लोगों ने मुजफ्फरपुर।
अरे आपने उनको किनारे कर दिया, आपने उनको पार्टी की अध्यक्षता से हटा दिया, टिकट नहीं दिया, आप कह रहे हैं लोगों ने लड़ा दिया।
नहीं नहीं नहीं, वो वहाँ जा गए।
आप आडवाणी जी की बुजुर्गियत की बात करते हैं, लेकिन जॉर्ज साहब का आप लोगों ने क्या हाल किया था सारी दुनिया ने देखा है।
आप सुनिए, नहीं नहीं नहीं, आप सुनिए ना, आप नहीं नहीं नहीं, आप सुनिए ना, बात जो है वो उसको पूरी टोटलिटी में देखिए। तो वो वहाँ लड़ गए, बीमार थे वो, हम तो जानते हैं उनको। लेकिन जब मुख्यमंत्री से हमने कहा कि भाई पूछो जार साहब से कि राज्यसभा की एक सीट खाली हो गई थी, तो उस समय इतनी हालत उनकी खराब नहीं थी। उनने पूछा, मैंने पूछा, बोले हाँ मैं लड़ूंगा। फिर हमने दिल्ली से आज वहाँ पहुँचाया, यानी हमने उनको राज्यसभा
तो शरद जी ये बात तो बीजेपी पे भी लागू हो सकती है ना कि कुछ खुराफाती हैं जिन्होंने भी आडवाणी जी को लड़ा दिया।
नहीं हो सकता, मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन चूंकि आडवाणी जी ने इस पार्टी को खड़ा किया है, हमारे
आप हालांकि लालू जी की बात का, आप लालू जी की बात का जवाब नहीं देते हैं, लेकिन वो बात बहुत इंटरेस्टिंग कहते हैं।
आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं।
उन्होंने कहा कि Sharad Yadav और नीतीश कुमार का इतना प्यार है आडवाणी जी से, अगर सती प्रथा बंद नहीं होती तो उनके साथ सती हो जाते ये।
ऐसा है कि हम सती प्रथा के भी खिलाफ हैं और मंडल और कमंडल की लड़ाई हमारे उनके बीच में ही हुई है।
तो वो आडवाणी जी जिन्होंने कमंडल की लड़ाई लड़ी, जिन्होंने राम मंदिर का नारा लगाया, आज आप उनको कह रहे हैं वो सेक्युलर है।
सुनिए, सुन तो लीजिए। नहीं, हमने कहा ये, हमने ये बात नहीं कही। हमने कहा बीजेपी में अलग अलग किस्म के लोग होते हैं, उनके बारे में परसेप्शन ठीक हुआ तब तो उनको पिछली बार हम लोगों ने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट किया। एक और बात
अच्छा, वो जिन्ना की मज़ार पर हुआ है तो परसेप्शन ठीक हो गया।
ना, सवाल ही नहीं, वो बीजेपी में है, अटल जी बीजेपी में थे, वो कोई उनकी विचारधारा से अलग थोड़ी थे। उनने अपने मुद्दे पर एक किए उन दोनों ने, तो इसलिए 6 साल वो चला। एक एब्रेशन है गुजरात, और गुजरात के बारे में हम इस्तीफा दे रहे थे, अटल जी ने हमको नाश्ते बुलाकर रोका। अब रुक गए तो वो
यही तो सारी देश जानना चाहता है कि वो गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी से इतनी परेशानी क्या है।
नहीं, हमको परेशान नहीं, जो परसेप्शन देश में उनका बना हुआ है हम उसका क्या करें।
हमारे पास तो कोई जरिया नहीं है, जादू की छड़ी नहीं कि हम ऐसा कर दे बदल दो। तो इसलिए परेशानी नहीं। हम तो गुजरात में 2002 के हमेशा अलग चुनाव लड़े हैं, 4 MLA थे हमारे, फिर 2 हुए।
परसेप्शन तो ये है, बीजेपी के लोग कहते हैं कि वो सबसे लोकप्रिय नेता हैं,
अरे हम बहुत लंबे समय से यहाँ हैं, वो कल आ जाएगा। कितने लोकप्रिय हैं। अरे इस देश का तो खंड खंड बटा हुआ है, यानी आप चले जाइए साउथ में, आता पता नहीं चलेगा, उनका भी और हमारा भी। <laughs> हम भी कर्नाटक में थे, लेकिन आज हम साफ हो गए वहाँ। मैं बीजेपी के मित्रों से कहना चाहता हूँ, ठीक से बैठ के सोचें, गुजरात, राजस्थान में नेक टू नेक होगी, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, यहाँ जरूर उनकी हालत अच्छी है। दिल्ली में मान सकता हूँ मैं, लेकिन शीला दीक्षित तो बड़ी चतुर महिला है। तो यहाँ जो कुश्ती होगी, यहाँ जो लड़ाई होगी, तो मैं नहीं कह सकता उसमें क्या होगा। तो इसलिए वो गठबंधन के बगैर ना तो हम एनडीए में भी होते तो रजत बाबू मैं पक्का कहता हूं कि कोई 272 हम नहीं आ जाते, ना यूपी आएगा।
लेकिन
किसी को भी नदी पार, नदी के किनारे तक पहुंचने का, यानी 272 का नदी किनारा है, वो ना उनको मिलेगा ना हमको मिलता। हम साथ भी होते तब भी नहीं मिलेगा, लेकिन हम साथ होते, जैसे साथ थे, तो एक गठबंधन जो है उसमें उनको भी लाभ होता था, हमको भी लाभ होता था। लेकिन जब परिस्थिति ऐसी हो गई चल ही नहीं सकते। अब बिहार में एक के बाद कार्यकर्ता दे, कोई और दूसरा दे बयान तो चलता है, लेकिन मंत्री दे रहे हैं एक के बाद एक के बाद एक, मुख्यमंत्री कैसे काम चलाएगा?
ये सारा सारा झगड़ा नरेंद्र मोदी को लेकर के है।
मनमोहन सिंह के
और नरेंद्र मोदी के बारे में आप लोगों ने क्या कहा, नरेंद्र मोदी ने क्या कहा, उसको लेकर बड़ी लंबी फहरिस्त है मेरे पास इल्ज़ामात की।
ना ना ना, आप एक कारण बता रहे हैं, वो धुरी सवाल हो गया, बाकी बहुत कारण है।
आप कह रहे हैं कि परसेप्शन एक ऐसा बन गया, इसकी वजह से हुआ ना पूरा।
नहीं, मैं कह रहा हूं ना कि वो एक जो कारण है वो एक मजबूत कारण है, बाकी तो हमारी पार्टी सिकुड़ गई।
चलिए मैं एक ब्रेक के लिए अभी रुक रहा हूं और ब्रेक के बाद फिर मैं आपसे पूछूंगा नरेंद्र मोदी के बारे में, जो ऐसा सवाल है जो उसको शायद आपको मुश्किल हो जवाब देने में, लेकिन मेरा पूछना तो मुझे पड़ेगा ही। हम एक ब्रेक के रुकेंगे और ब्रेक के बाद Aap Ki Adalat में Sharad Yadav पर जनता के इल्जामात और सवालात का एक और दौर।
Aap Ki Adalat में ये गवाही रही हमारा, बाद में देख लेना आपका हमारा असेसमेंट कितना बड़ा है।